सिकंद्राबाद SDM कॉलोनी इस्थित जेपी इंटरनेशनल स्कूल में मंगलवार को विज्ञान प्रदर्शनी का आयुजन किया गया इस कार्यकरम में छात्र छात्राओं के साथ उनके अभिभावकों को भी आमंत्रित किया गया प्रदर्शनी में MS Inter College के प्रदानेचार्य डॉक्टर राजकुमार बतोर मुख्य अतिती शिर्कत करने पहुँचे जबकि मुख्य अतिती ने मा सरस्वती के समक्ष दीप जला कर फूल माला अर्पित करते हुए विज्ञान प्रदर्शनी का शोबारम करते हुए चात्रों को इस अनूठे प्रदर्शन के लिए बधाई दे कर उत्साहवर्दन किया प्रदर्शनी में स्कूल के लगभग सौ बच्चों ने भाग लेते हुए प्रोजेक्ट्स मॉडल वा वर्किंग मॉडल तयार किये इस प्रदर्शनी को चार वर्कों में विभाजित किया गया जिसमें LKG क्लास से लेकर कक्षा 11 तक केज शात्रों ने भाग लिया इस दोरान शात्रों ने Elevated Ambulance, Vacuum Cleaner, Smog Observer, RO Water Purifier जैसे मॉडल बनाए सभी अभिभावकों की प्रशंसा के पात्र बनी इसके साथी चात्रों ने अभिभावकों के मनुरंजन के लिए अनेक खेल भी रखे समापन की दोरान मुख्यातिती ने सभी चात्रों को पुरुसकार देकर सम्मानित कर प्रदशनी में हिस्सा लेने वाले चात्रों का उत्सहवर्दन किया अगर बनी मिर नाम पारूल सिंह है ए है ए अगर प्रिंपल आप्र निश्वल्टन अग्या श्कूल इसके साथी चात्रों के लिए प्रिवर्वर्ण चिकांशाश थेवार्षाई and not only on the science topic but on the languages on Hindi and English languages students of junior classes they have shown many wonderful projects दोक्टर राजकुमार प्रेंसिपल है मैं सिंटर कॉलिज सेकंद्रावार हाँ मैं जेपी इंटरनेशनल आया हुआ मैं सभी विद्याले जेपी विद्याले के स्टाफ और स्वामी जो वे संजीव जी हैं प्रदानाचार है और सभी छाच्छात्राओं जितने भी बच्चे है उनको बड़ा आभार प्रिकट करता हूँ कि उन्होंने जिस तरीके से लगन से मेहनत करके विज्यान प्रिदर्शनी का आयुजन किया है वो सभी आभार के पात रहें उनको इस तरीके के मौके मिलते रहेंगे तो अपनी पिर्तिबा दिखाते रहेंगे और मैं आसा करता विज्विश्य में इस प्रिकार की किरिया का लाब विद्याले में चलते रहेंगे जिससे बच्चे समय समय पर इस तरीके का लाब उठाते रहेंगे इस मौके पर प्रधान चार्रे पारूल सिंग, मिनाक्षी चौधरी, आशा शर्मा, अनामिका शर्मा, अरपिता तलाटी, सुन्दर सिंग, नीरू सक्सेना, मेगा चौधरी समिट स्कूल का समस्त स्टाफ मौजूद रहा एडिटर इन चीफ इकबाल सैफी, टाइम 24 नीव